The Girl With The Dragon Tattoo movie series हमेशा कफी चर्चे में रही है and unfortunately मैंने इस पूरी movie series में एक भी movie नहीं देखी है इस पूरे movie series में अभी तक चार movies रिलीज हो चुकी है पहला आया The Girl With The Dragon Tattoo 2009 में दूसरा The Girl Who Played With Fire अगें 2009 में तीसरा The Girl Who Kicked The Harness Ness अगें 2009 में चौता The Girl With The Dragon Tattoo 2011 में और अब इस movie series की पांचवी movie आ रही है जिसका नाम है The Girl In The Spiders Web A New Dragon Tattoo Story और इसमें शौकिंगली एक बिल्कुली नए अफ़तार में दिखेंगी हमें क्लेफॉर्ट NSA यानि कि National Security Agency से निकाले जाने के बाद फ्रैंस बॉल्डर रेक्रूट करते हैं हैं हैकर लिस्बेट सलेंडर को एक फायरवाल चुराने के लिए ये एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम है जो कि हर एक देश के नुकलियर कोट्स का पता लगा सकता है जब लिस्बेट ये प्रोग्राम चुरा रही होती है तो एक NSA एजेंट इनको ट्रैक कर लेता है मगब प्रॉब्लम्स तब आती है जब कुछ Russian thugs लिस्बेट के laptop को चुरा लेते हैं और एक ऐसे mathematician विस्किट को kidnap कर लेते हैं जो इस firewall को फिर से चालू कर सकता है अब लिस्बेट इन सब के बीच फच जाती है क्योंकि NSA को लगता है कि इनोंने firewall चोड़ी किया है और यही गुनेगार है और अब लिस्बेट को एक ऐसे इनसान जाने के इनकी बेहन के साथ मिलकर जिनसे इनकी बिलकुल नहीं जमती और जो इनकी जान के दुश्मन भी है उनसे मिलकर इन सब को रोपना है अब वो यह सब कैसे करती है और क्या-क्या action, suspense और thrill हमें देखने को मिलता है इस movie में कुछ यही story है movie की और इसके बारे में हम जान पाएंगे तब जब यह movie all over India में release होगी 23 November 2018 को और कुछकबरी यह है कि यह movie confirm हो चुका है कि release होगी all over India में in English as well as Hindi languages and again in 2D format Tamil और Telugu languages के अभी तक कोई updates नहीं आये हैं और मुझे नहीं लगता कि अब यह Tamil और Telugu में release भी होगी मगर अगर कोई updates आएंगे तो मैं इस वीडियो का description जरूर update कर दूँगा तो description चेक करना न बूलें इस movie का action packed official Hindi trailer भी आ चुका है आप यहाँ पर click करके उस trailer का मज़ा ले सकते हैं तो यह था हमारा update इस movie को लेकर आपको हमारा यह update कैसा लगा प्लीज कमेंट में जरूर बताएं ऐसे ही और updates के लिए हमारे चैनल को subscribe करना न बूले और हाँ bell icon दबाना बिल्कुल न बूले अंति तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद you all have a very great day